आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Streptokinase, a clot buster used to remove clots from blood vessels of patients of myocardial infarction, is obtained from. पूछा गया है कि जब कोई हार्ट के बीमारी यानी मायोकार्डियल इन्फ्रैक्शंस से गुजरते हैं तो क्या होता है कि वहाँ पे Strptokinase जो है वो यूज होता है क्लॉट बस्टर हिसाब से। और क्लॉट बस्टर का मतलब होता है कि जहाँ पे क्लॉट जो है वो जम जाते हैं या फिर क्लम्प हो जाते हैं, उन क्लॉट्स को ब्रेक डाउन करने के लिए ये Strptokinase जो है वो यूज होते हैं। और ये Strptokinase जो है ये बेसिकली क्या करते हैं कि इन क्लॉट्स को हटा देते हैं और जैसे ही इन क्लॉट्स को ये कट कर देते हैं वैसे ही फ्लो ऑफ ब्लड जो है वो नॉर्मल पाया जाता है। तो बेसिकली ये चीज़ जो है वो कहाँ पाया जाता है या फिर किससे ऑब्टेन होता है ये पूछा गया है। तो चलिए देखते हैं कि यहाँ पे कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो फर्स्ट है स्ट्रेप्टोमाइसीज। स्ट्रेप्टोमाइसीज जो है ये एक ऐसा फिलामेंटस फंगी है जो कि क्या होता है कि इससे रिलेटेड नहीं होता है जो Strptokinase है या फिर क्लॉटिंग सिस्टम है, इसलिए फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट नहीं होगा। नेक्स्ट है जेनेटिकली मॉडिफाइड स्ट्रेप्टोकॉकस बैक्टीरिया। और ये स्ट्रेप्टोकॉकस बैक्टीरिया ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जहाँ से Strptokinase जो है वो हमें मिल जाता है और ये एज ए क्लॉट बस्टर्स जो मायोकार्डियल यानी हार्ट और जो पल्मोनरी यानी लंग्स के इन्फेक्शंस होते हैं उन इन्फेक्शंस को काटने में हेल्प करते हैं। तो इसी हिसाब से हम लिख सकते हैं कि सेकंड ऑप्शन जो है वही इस रेस्पेक्ट में करेक्ट है। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो नेक्स्ट है मॉर्टिएरेला रेनिस्पोरा और ये एक ऐसा फंगस है जो कि बेसिकली सॉइल में पाए जाते हैं। और नेक्स्ट है जो कि कैंडिडा लाइपोलाइटिका है और ये भी एक ऐसा फंगस है जो कि मेनली स्किन डिजीज को प्रोड्यूस करता है। तो इसी हिसाब से हम लिख सकते हैं जो कि करेक्ट ऑप्शन है वो हो जाएगा सेकंड ऑप्शन और उसी को हम टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।